पूरा देश सन रह गया लोग की जुबान पर बस एक ही सवाल था कि किसी देश की एक यूनिवर्सिकी में उसी देश के टुकड़े करने के नारे कैसे लग सकते हैं दरसल हिंदुस्तान में वामपंत की बुनियाद ही देश के कई टुकड़े करने की सोच के साथ पड़ी है इसलिए जेनियू के वामपंती छात्रों ने अगर ये नारा लगाया तो वो अपने पितामाहों के सपने को ही पूरा कर रहे थे आज हम आपको बताएंगे कि आजादी के पहले भारती कम्मिनिस्ट पार्की ने कैसे भारत के विभाजन के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिए वामपंती इतिहास कारों ने हिंदुस्तान के प्रामारिक और गौरोशाली इतिहास का सबसे ज्यादा बेड़ा गर्क किया है आजादी के बाद हिंदुस्तान के इतिहास लेखन पर वामपंती लोबी का एक शत्र कपजा रहा और इस लौबी ने सनातन संस्क्रिती और उसके अतीद को बदनाम करने का खुला खेल फरुखाबादी खेला ऐसे में वक्त आ गया है कि इन वामपंथियों का इतिहास भी जान लिया जाए दरसल साल 1917 में रूस में जार यूग के खात्मे के बाद भारत में वामपंथ की बुनियाद पड़ी जार यूग की समापती के बाद दुनिया भर में कौमिनिस्ट इंटरनाशनल के बैनर तले वामपंथियों की जमात तैयार होने लगी M.N. Roy नाम के एक शक्स इसी दोरान मैकसिको और अमेरिका होते हुए रूस पहुचे और वहाँ जार शासन को उखाड फेकने वाले लेरिन के शरनागत हो गए M.N. Roy ने रूस से मिलने वाले पैसो के दम पर तब भारत में अपने कौमिनिस्ट गुरगे खड़े किये जिनका काम आंदोलन करना, नारेबाजी करना और वामपंथ के विचार को हिंदुस्तान में फैला ना था रूस में बैठे M.N. Roy के कौमिनिस्ट गुरगे तब भारत से इस बात की रिपोर्ट भेजते थे कि यहाँ पर वामपंथ की विचारधारा कितनी फैल रही है इसी के बाद लेलिन के आशिर्वाद से रूस में बैठ कर ही M.N. Roy ने एक संगठन बनाया जिसे नाम दिया कौमिनिस्ट पार्टी ओफ इंडिया कौमिनिस्ट पार्टी ओफ इंडिया अपनी स्थापना के समय से ही भारत को कई टुकडों में बाटने की मुहीम में लग गई CPI ने द्वीराश के सिध्धान का दिल खोल कर समर्थन किया EMS नमबूदरी पाद और A.K. गोपालन जैसे तक कालिन CPI नेताओं ने पाकिस्तान के समर्थन में जुरूस निकालना शुरू किया जिसमें वो खुद पाकिस्तान जिन्दाबाद और मुपलिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगाते थे पाकिस्तान फ्रॉम जिन्ना टु जिहाद नाम के किताब में एक वामपंथी नेता खुआजा एहमद अबास के हवाले से CPI नेताओं की कलई खोली गई है इसके दक्ता और राजीव शर्मा द्वारा लिखी गई किताब पाकिस्तान फ्रॉम जिन्ना टु जिहाद के पेज नमर 18 पर खुआजा अहमद अबास के हवाले से लिखा गया है CPI ने भारत को मार डाला था क्योंकि इन्होंने मुस्लिम अलगावादियों को बैचारिक आधार प्रदान किया था दिल्चस्ट ये है कि जिन मुस्लिमों ने बामपंथियों के बहकाओं में आकर पाकिस्तान का समर्थन किया बाद में पाकिस्तान को लेकर उनका अनुभव काफी खराब रहा हामिद दलवाई ने अपने खिताब मुस्लिम पॉलिटिक्स इन इंडिया के पेज नमबर अठाउन पर लिखा है डॉक्टर अश्रफ और सज्जाद जहीर जो कॉम्निस्ट आंदॉलन को गती देने के लिए भारत से पाकिस्तान गए थे सीधे जेल में डाल दिये गए उन्हें जेल से निकलने में दस साल लग गए और निकलने के बाद वो चुपचाब भारत लोटाए मतलब यह है कि जिन बामपंथियों ने लाल लंगोर बांध कर अलग देश के रूप में पाकिस्तान का समर्थन किया वे उसी पाकिस्तान में बामपंथ का बीज डालने तक का साहस नहीं जुटा पाए लेकिन लोगतांत्रिक मुल्यों वाले भारत में ये आज भी इसके और टुकडे कराने की मुहिम में जुटे हुए है बेरो रिपॉर्ट जी मीडिया